अगर आप भी अपने आधार कार्ड का address घर बैठे बैठे चेंज करवाना चाहते हैं या अपडेट करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो पे बने रहिए।
इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा कि कैसे आधार कार्ड के address को अपडेट किया जाता है और कैसे नए वाले आधार कार्ड को डाउनलोड किया जाता है।
चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट के।
फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपके पास ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि मैं बीच बीच में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूं। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपसे वो पॉइंट मिस हो जाते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको गूगल पे लिखना है आधार कार्ड। फ्रेंड्स तो मैंने लिख लिया आधार कार्ड, उसके बाद ओके बटन पे क्लिक कर दें। उसके बाद सर्च कर दिया आपने, ठीक है। जो ये फर्स्ट वाली वेबसाइट आएगी ना, Unique Identification Authority of India, जो आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है ना, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट का पहला पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको ना अपना भाषा सेलेक्ट करनी होगी, कौन सी भाषा में आप इस वेबसाइट पर कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो मैंने इंग्लिश पे क्लिक कर दिया, ठीक है। ये वेबसाइट मेरी ओपन हो चुकी है, ठीक है। तो थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद जो एक आधार सर्विस एक ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन दिख रहा है वेरीफाई आधार, इस पर ऑप्शन पे क्लिक कर दो, चाहे आप कोई से भी ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स आधार कार्ड को अपडेट करने के लिए ना सबसे पहले हमें ना इस वेबसाइट पर लॉगिन होना होगा, ठीक है। तो लॉगिन बटन दिख रहा है आपको ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें ना अपने आधार कार्ड का नंबर डालना होगा, जो आधार कार्ड के ऊपर लिखा होता है, ठीक है। तो मैं आधार कार्ड का नंबर एंटर कर लेता हूँ। आधार कार्ड का नंबर एंटर करने के बाद फ्रेंड्स जो एक कैप्चा लिखा हुआ है ना, यह कैप्चा आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आपको कैप्चा समझ में नहीं आता ना तो ये रिफ्रेश का एक एरो का बटन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके ना ये कैप्चा चेंज भी हो जाएगा। ये देखिए कैप्चा चेंज हो चुका है, ठीक है। तो मैं कैप्चा एंटर कर लेता हूँ, ठीक है। कैप्चा एंटर करने के बाद फ्रेंड जो एक बटन दिख रहा है ना आपको log in with O T P, इस बटन पर क्लिक करते हैं आप। अब फ्रेंड जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है ना आधार कार्ड में जो ऐड हो रखा है, उसके नंबर पर ना एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी यहाँ पर डालना होगा। ये देखिए फ्रेंड्स ओ टी पी आ चुका है मेरा, ठीक है। ओ टी पी मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ, ठीक है। ओ टी पी डालने के बाद फ्रेंड्स जो एक लॉगिन बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा लॉगिन हो चुका है सक्सेसफुली, ठीक है। तो फ्रेंड्स तो पहला वाला ऑप्शन दिख रहा होगा डॉक्यूमेंट अपडेट, ठीक है। तो आधार कार्ड का ना एक बहुत बड़ा अपडेट आया था, तो मैंने उसके ऊपर भी वीडियो बनाई थी कि आप चौदह मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले पहले ना अपने आधार कार्ड के डॉक्यूमेंट ना फ्री में अपडेट करवा लें, वरना इसके बाद ना आपके पैसे लगते हैं अपडेट करवाने में, ठीक है, सौ रुपये या पचास रुपये। फ्रेंड्स अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं, या मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए फ्रेंड्स वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स हमें तो आधार कार्ड address अपडेट करना है, ठीक है। थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना तो एक ऑप्शन दिख रहा है ना address अपडेट, तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स दो ऑप्शन आएंगे आपके सामने, तो पहला वाला ऑप्शन दिख रहा है ना अपडेट आधार ऑनलाइन, इस पर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स एक बटन दिख रहा है ना प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस पर बटन पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपके ना सामने चार ऑप्शन आ रहे होंगे, name, date of birth, gender और address, ठीक है। जो आपका नेम है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, अगर आपको इनको अपडेट करवाना है, इनको चेंज करवाना है, तो ये तो फ्रेंड्स आधार कार्ड का जो सेंटर होता है ना वही जाकर आपको चेंज करवा सकते हैं या अपडेट करवा सकते हैं। लेकिन जो address है उसको हम घर बैठे बैठे ऑनलाइन कुछ चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें address पे क्लिक करा, address सेलेक्ट हो गया मेरा, ठीक है। उसके बाद proceed to update Aadhaar button पर क्लिक करते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स जो आपके आधार कार्ड के address की डिटेल होगी ना जो आपके पीछे लिखा होता है address वो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर इंग्लिश में आ जाएगा, यहाँ पर हिंदी में आ जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पर आपको ना अपने आधार कार्ड के address की डिटेल लिखनी होगी जो आप चेंज करवाना चाहते हो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ केयर ऑफ, तो केयर ऑफ में आप अपने फादर का नाम, अपने पापा का नाम लिख सकते हैं, पिताजी का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। या अगर आप महिला हैं जिनकी शादी हो चुकी है वो अपने हस्बैंड का यहाँ पर नाम लिख सकती हैं, ठीक है। तो मैं अपने पापा का नाम लिख, ये मैंने पापा का नाम लिख लिया अपने, और उसके बाद जो इंग्लिश मैंने इंग्लिश में नाम लिखा है ना पापा का, वो हिंदी में कन्वर्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको आपको चेंज करना है ना, हिंदी का अगर आपका गलत नाम आ रहा है तो ये कीबोर्ड का एक बटन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके आप अपनी मर्जी से हिंदी नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड जो दूसरा वाला ऑप्शन है हाउस, बिल्डिंग या अपार्टमेंट लिखना होगा आपको, ठीक है। अगर आपका कोई हाउस नंबर है, ये बिल्डिंग है, ये अपार्टमेंट है, वो यहाँ पर लिख सकते हो। मेरा तो कोई हाउस नंबर वगैरह नहीं है। तीसरा वाला ऑप्शन है स्ट्रीट, रोड या लैंड, अपनी स्ट्रीट, रोड, लैंड लिख सकते हो आप, ठीक है। तो मैं अपनी स्ट्रीट वगैरह लिख लेता हूँ, ठीक है। मैंने स्ट्रीट नंबर लिख दी, ठीक है। और उसके बाद हिंदी में आ चुका है ये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ना एरिया लिखना होगा कि कौन से एरिया में आप रहते हो। फ्रेंड्स एक चीज मैं बता दूं, ये लिखने से पहले ना जो भी आप address वगैरह यहाँ पर लिखोगे ना, उसका ना आपको ना एक डॉक्यूमेंट देना होगा, वो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर अपलोड करना होगा। जैसे अगर आप पासपोर्ट की फोटो अपलोड करोगे ना, ये address पासबुक पे होना चाहिए। अगर आप कोई और सा डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो, जैसे बैंक की पासबुक करते हो ना, वही address डालना जो डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं वही address डाल रहा हूँ जो मेरे डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने स्ट्रीट डाल दी, उसके बाद एरिया डालता हूँ मैं, ठीक है। एरिया डाल लिया मैंने फ्रेंड्स, ये हिंदी में लिखा हुआ आ चुका है, ठीक है। थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, यहाँ पर आप लैंडमार्क भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको ना पिन कोड लिखना होगा अपने एरिया का जो डॉक्यूमेंट्स में लिखा हुआ है। तो मैं पिन कोड एंटर कर लेता हूँ। फ्रेंड्स ये मैंने पिन कोड लिख लिया। जैसे आप पिन कोड लिख लोगे ना, उसके अनुसार उसके अकॉर्डिंग ना आपका स्टेट सेलेक्ट हो जाएगा, आपका राज्य आ जाएगा। तो ये मेरा पिन कोड के हिसाब से मेरा उत्तराखंड आ चुका है, राज्य आ चुका है। थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, और ये डिस्ट्रिक्ट भी आ चुकी है मेरे पिन कोड के हिसाब से। अब यहाँ पर आपको ना अपने शहर का नाम सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो मैं देहरादून में रहता हूँ, देहरादून सेलेक्ट कर लेता हूँ ढूंढ के, ये मेरा देहरादून मिल गया है, देहरादून सेलेक्ट कर लिया। आप अपने अकॉर्डिंग अपने शहर का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ना अपनी पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करनी होगी, ठीक है। मैंने अपनी पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर ली। अब यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करा, ठीक है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पर आपको ना वो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा जो आपको अपलोड करना है। यहाँ पर इसने बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर अपलोड कर सकते हो आप, bank account, credit card, post office account statement कर सकते हो। इसमें चाहे आप बैंक की पासबुक हो, क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन हो, मतलब वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा जिसमें आपका नाम हो, आपका address हो, फोटो हो, या इलेक्ट्रिसिटी बिल अपलोड कर सकते हो जिसमें आपका address हो जो आपने एंटर करा है, गैस कनेक्शन दे रखा है, ठीक है, इंडियन पासपोर्ट दे रखा है, बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, आप कोई भी अपनी मर्जी से चूज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं तो बैंक अकाउंट की पासबुक कर रहा हूँ। तो ये कह रहा है फ्रेंड्स जो आप बैंक की पासबुक अपलोड करोगे ना, अपलोड करते हुए ना, तो ये कुछ पॉइंट्स बता रखे हैं इसने। The bank account credit card statement having bank stamp and signature of bank official must have name and address of resident. मतलब जो आप बैंक की पासबुक अपलोड करोगे ना, उस पर ना बैंक की ना स्टाम्प लगी होनी चाहिए आपके फोटो पर, ठीक है, और उसमें आपका नाम और address होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से अगर आप पोस्ट ऑफिस की करोगे उस पर भी पोस्ट ऑफिस का सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। और the statement must be of an active account. ये ना
जो भी आप अपलोड करोगे ना डॉक्यूमेंट्स वो एक्टिव होना चाहिए, यानी कि आपका वो अकाउंट बंद हो चुका है, ठीक है। अगर आप स्टेटमेंट अपलोड करोगे ना वो स्टेटमेंट ना तीन मंथ की होनी चाहिए, ठीक है, तीन मंथ से पुरानी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद ओके बटन दिख रहा है ना, उस पर क्लिक कर दें।
फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल app crafting hub को ये सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नए वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ना उस वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए ताकि आप वो मिस ना कर पाएँ। फ्रेंड्स अगर आप हमारी वीडियोज़ पर कुछ सुझाव देना चाहते हैं या अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तब आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं हमेशा अपने यूज़र के साथ इंगेजमेंट बनाए रखता हूँ, उनकी कमेंट का हमेशा मैं रिप्लाई देता हूँ। अब फ्रेंड्स एक view details and upload document वाला बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू टू अपलोड वाला बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स उसके बाद आपके सामने ना ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रोसेस को आप चाहे कंप्यूटर में फॉलो कर सकते हो या अपने मोबाइल में फॉलो कर सकते हो, दोनों तरीके से आप अपने address को अपडेट कर सकते हो, ठीक है। अगर आप मोबाइल से अपलोड कर रहे हो तो मीडिया पिकर दिख रहा होगा, फाइल मैनेजर, कोई भी, इस पर क्लिक करके ना तो आपको डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना होगा जहाँ वो आपका डॉक्यूमेंट्स पड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये मेरा डॉक्यूमेंट्स पड़ा हुआ है, ठीक है, इस पर क्लिक करा, ये मेरा डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो चुका है, बैंक की पासबुक अपलोड हो चुकी है, ठीक है। अपलोड जैसे अपलोड हो गई उसके बाद नेक्स्ट बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स ये कह रहा है कि एक बार वेरीफाई कर लो, जो आपने डिटेल वगैरह एंटर करी है ना वो एक बार वेरीफाई कर लो, ठीक है। तो न्यू address क्या होगा आपका, जो नया address होगा ना ये होगा, आपका फादर का नेम आ जाएगा और आपका address आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगर इंग्लिश और हिंदी में आपका address सही आ रहा है ना, उसके बाद दो ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके ना इसको इनेबल कर दें। अगर ये ऊपर आपको कुछ गड़बड़ लिख रहा है ना तो एक एडिट अपडेटेड वाला बटन दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करके आप address को ना एडिट भी कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा address सही है बिल्कुल। उसके बाद नेक्स्ट बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स इसको अपडेट करने के लिए ना आपको ना पचास रुपये पे करने होंगे ऑनलाइन, ठीक है। तो मैं बताता हूँ, ये लिखा हुआ है पचास रुपये कह रहा है, इस पर हमें क्लिक कर दिया है। तो उसके बाद फ्रेंड दो ऑप्शन आ रहे हैं, रेजर पे या पे यूबीज, ठीक है। तो मैं रेजर पे भी क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मेक पेमेंट पे क्लिक कर दें। अब फ्रेंड्स यहाँ से ना आप अपनी ना कोई भी पेमेंट कर सकते हो, चाहे फोन पे से कर सकते हो, गूगल पे से कर सकते हो, यू पी आई पेटीएम से कर सकते हो। तो मैं अपना फोन पे सेलेक्ट कर लिया, आप कोई भी सेलेक्ट कर लेना अपनी मर्जी से। उसके बाद पे now button पे क्लिक कर दें, फोन पे ऐप ओपन हो जाएगा, ठीक है। अपनी पेमेंट कर लेता हूँ, ठीक है, पचास रुपये फोन पे से पेमेंट कर लेता हूँ इसकी। तो ये मेरी पेमेंट हो रही है पचास रुपये भी। तो ये मेरी पेमेंट हो चुकी है फ्रेंड्स पचास रुपये फोन पे से, ठीक है। उसके बाद दोबारा से बैक आ जाएगा उसी वेबसाइट पे, ठीक है, और आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स ट्रांजेक्शन स्टेटस सक्सेस हो चुका है, ठीक है। पेमेंट डेट एंड टाइम भी आ चुकी है, ठीक है। अमाउंट हमारे पचास रुपये आ चुकी है, ठीक है। तो इस रिसिप्ट को आप डाउनलोड भी कर सकते हो, जो एक डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट का बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करके ये रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगी और पी डी एफ व्यूअर में ओपन कर लिया अपने मोबाइल के। अगर आप इसको ट्रैक करना चाहते हो कि आपका address अपडेट हो चुका है नहीं, तो गो टू डैशबोर्ड पे जाना है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद जो आपने address अपडेट करा था वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इस एरो बटन पर क्लिक करना, ठीक है। क्लिक करने के बाद ना अभी ये ना फ्रेंड्स ये दिखा रहा है your request has been reviewed by our backend operator and is currently being processed by our backend system. मतलब जो आपने डिटेल्स वगैरह भरी है address अपडेट की और आपने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है ना वो ना इनके ऑपरेटर के द्वारा ना देखा जाएगा, रिव्यू किया जाएगा। अगर वो सही होता है तो वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, आपका address update हो जाएगा बिल्कुल सही।
फ्रेंड्स अगले दिन ये वीडियो बना रहा हूँ मैं, ठीक है। आपका address एक या दो दिन में अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो दोबारा से लॉगिन करने के बाद ना आप थोड़ा नीचे आओगे ना, नीचे आने के बाद ना ये स्टेटस दिखा रहा है कंप्लीटेड, आप इस पर क्लिक करोगे ना, क्लिक करने के बाद ना थोड़ा आप नीचे आओगे ना तो एक मैसेज लिखा हुआ आएगा यहाँ पर, ठीक है, your Aadhaar has been generated while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from this website. ये कह रहा है कि आपका जो आधार है ना वो जनरेट हो चुका है और आपका आधार ना अभी प्रिंट हो रहा है और प्रिंट होने के बाद ना आपके घर पर वो पोस्ट ऑफिस के जरिए डिलीवर कर दिया जाएगा, ठीक है। तब तक आप ना ई आधार डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ई आधार डाउनलोड करने के लिए ना थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना तो डाउनलोड आधार का एक ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। तो ये आपके आधार कार्ड का फोटो आ जाएगा, आपका नाम, जेंडर, आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी और आप ये मेरा address आ चुका है नया वाला जो मैंने चेंज किया है, ठीक है। उसके बाद डाउनलोड एक बटन दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक कर देना है। ये सक्सेस हो चुका है, मेरा डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। जो पीडीएफ फाइल डाउनलोड हुई है ना आधार कार्ड की, ये ना पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगी। इसको ओपन करने के लिए ना शुरू के चार करेक्टर आपके नेम होने चाहिए, ठीक है, कैपिटल लेटर में। और उसके बाद जो चार करेक्टर होगी ना सन होगा, कौन से सन में आप पैदा हुए थे, ठीक है। तो मैं लिख लेता हूँ अपने चार करेक्टर अपने नाम के लिख लेता हूँ, ठीक है, कैपिटल में। तो मैंने अपने चार करेक्टर लिख लिए अपने नाम के, ठीक है। और चार करेक्टर आपकी सन लिखनी होगी आपको, ठीक है, अपनी डेट ऑफ बर्थ की। जैसे आप ये लिखोगे ना उसके बाद ओके बटन पर क्लिक कर दें। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। जो मेरा नया वाला address था ना वो इसमें आ चुका है, ठीक है। तो चाहे आप इसको प्रिंट करवा सकते हैं और इसका कार्ड बनवा सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करिए, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करना ताकि उनको भी पता चल सके कि आधार कार्ड को घर बैठे बैठे अपडेट कैसे किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.